लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम DEPARTMENTAL ACCOUNTS के अंतर्गत एक क्वेश्चन सॉल्व करके देख रहे हैं। आ, मैं आपको सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ के सुना रहा हूँ और जैसे जैसे हम क्वेश्चन पढ़, पढ़ते जाएंगे वैसे वैसे हम यहाँ पर trading and profit and loss के अकाउंट का जो मैंने फॉर्मेट बनाया है उसमें हम लिखते चले जाएंगे। तो यहाँ पर हेडिंग दी हुई है departmental trading and profit and loss account for the month of March 2021। जब भी हम department account trading profit and loss account बनाएंगे तो जितने आपके डिपार्टमेंट होंगे उतने उनके अमाउंट के कॉलम होंगे। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में जो है तीन डिपार्टमेंट हैं, A B C, A B C. तो ए बी सी के तीन कॉलम डेबिट साइड और ए बी सी के तीन कॉलम क्रेडिट साइड। मैं अब आपको क्वेश्चन पढ़ते जा रहा हूँ यहाँ पर और उसकी जो हम किस तरीके से हम trading profit and loss account बनाएंगे ये आपको जो है समझाता हूँ। तो सबसे पहले जैसे हमने ट्रेडिंग अकाउंट आपने फाइनल अकाउंट में भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, तो सबसे पहले तो यहाँ आता है to opening stock debit side, क्या आएगा आपका टू ओपनिंग स्टॉक, ठीक है। जिस डिपार्टमेंट का जितना ओपनिंग स्टॉक होगा उसको लिख लेंगे। फिर उसके बाद लिखेंगे हम टू परचेसेस, ठीक है, जिस डिपार्टमेंट का जितना परचेसेस होगा उतना लिख लेंगे क्रय। और क्रेडिट साइड आएगा आपका बाय नेट सेल्स और इसी प्रकार से बाय क्लोजिंग स्टॉक। इस साइड जो है डायरेक्ट एक्सपेंसेस आएंगे। यदि क्वेश्चन में हम डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमें दिए दिए रहेंगे तो हम लिखेंगे, अदरवाइज नहीं लिखेंगे। इसके बाद इसके नीचे वाला पार्ट जो होगा हम ग्रास प्रॉफिट और ग्रास लॉस कैलकुलेट करने के पश्चात नीचे वाले पार्ट में हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से संबंधित इंफॉर्मेशन को जो है इसमें जो है लिखेंगे, दर्शाएंगे। तो मैं क्वेश्चन पढ़ के सुना रहा हूँ आपको। रमन ने जो कि एक विभागीय स्टोर्स का मालिक है जिसमें अ व स तीन विभाग हैं, वर्ष 2021 में मार्च माह के लिए अलग-अलग विभागों के लाभ की गणना करना करता है। कुछ अपरिहार्य कारणों से 31 मार्च को स्टॉक का मूल्यांकन नहीं किया जा सका है। तो अंतिम स्टॉक का मूल्यांकन वो नहीं किया है, तो उसके बारे में हमको इन्फॉर्मेशन दी होगी, उसके आधार पर हम क्लोजिंग स्टॉक भी कैलकुलेट कर लेंगे। परंतु तीनों विभागों में ए बी सी के लिए सकल लाभ की दर विक्रय पर क्रमशः 40%, 30% और 20% है।
तो हम हमेशा जब भी हम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हैं तो क्रेडिट के टोटल में से डेबिट माइनस करते हैं तो ग्रास प्रॉफिट कैलकुलेट होता है। अब यहाँ पर आपको ग्रास प्रॉफिट दिया हुआ है उसका परसेंटेज, तो हम ग्रास प्रॉफिट लिख लेंगे और जो डिफरेंस अमाउंट होगा, डेबिट साइड का टोटल एक्सेस होगा, क्रेडिट का कम होगा, तो जो डिफरेंस अमाउंट होगा वो क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा। ठीक है, अब हम इन्फॉर्मेशन देख लें, देख रहे हैं, जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन दी है हम लिख लेंगे। तो स्टॉक दिया हुआ thirty first March two thousand twenty one को nine thousand, eight thousand four hundred and twelve thousand. इसका जो है आपका नाइन थाउजेंड है, नौ हज़ार है। सेकंड इसका जो है एट थाउजेंड फोर हंड्रेड है, तो एट थाउजेंड फोर हंड्रेड लिख लेंगे। थर्ड है इसका आपका बारह हज़ार, ट्वेल्व थाउजेंड, तो हम ट्वेल्व थाउजेंड लिख लेंगे। ठीक है, फिर इसके बाद सैलरी दी है, तो सैलरी जो है आपकी डिस्ट्रीब्यूट है, बटी हुई है, दी हुई है, तो हम जो है उसको सैलरी जो है आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जब बनाएंगे ग्रॉस प्रॉफिट कैलकुलेट करने के बाद उसके पर उसमें लिखेंगे। परचेज दिया हुआ ट्वेंटी सेवन थाउजेंड ए डिपार्टमेंट का, तो twenty thousand, twenty seven thousand यहाँ लिख लेंगे। सेकंड है बी का twenty one thousand six hundred, ठीक है। फिर इसका जो है आपका नाइन्टी थाउजेंड, ठीक है, कितना है नब्बे हज़ार, ठीक है। अब इसके बाद इंफॉर्मेशन दी हुई है आपको, परचेस हो गया आपका। फिर सेल्स दिया हुआ है, सेल्स हम क्रेडिट साइड शो करेंगे फोर्टी टू थाउजेंड, इस डिपार्टमेंट का फोर्टी टू थाउजेंड है। बी डिपार्टमेंट का दिया हुआ है क्वेश्चन में आपको thirty six thousand, thirty six thousand और सी का जो दिया है one lakh two thousand, one lakh two thousand. Clear. तो ये जो इतनी इन्फॉर्मेशन दी हुई थी हमने इनको इस प्रकार से हम लिख लेंगे। इसके बाद ग्रॉस प्रॉफिट, अब डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं दिए हैं तो हम सीधे जो है ग्रॉस प्रॉफिट लिख लेंगे। तो ग्रॉस प्रॉफिट का जो परसेंटेज दिया है वो सेल्स का कितने परसेंट दिया हुआ है क्वेश्चन में आपको, forty percent, thirty percent and twenty percent. तो ए डिपार्टमेंट की जो सेलिंग है वो कितनी है फोर्टी टू थाउजेंड, तो इसका फोर्टी परसेंट हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो एक जीरो हटा करके फोर से इंटू कर दीजिए तो आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा, ठीक है, सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड। इसी प्रकार से इसका थर्टी परसेंट कैलकुलेट करना है। इसकी सेल्स कितनी है थर्टी सिक्स थाउजेंड, तो परसेंटेज कितना दिया है थर्टी, थर्टी परसेंट, तो इसका थर्टी परसेंट एक जीरो कम करके और तीन से इंटू कर दीजिए तो आपका इसका भी ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद सी का जो है आपका परसेंटेज दिया है twenty percent. Twenty percent means one by five भी कर देंगे, मीन्स ये जो अमाउंट दिया है एक लाख दो हज़ार, इसमें फाइव से आप इसको जो है फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो आपका, अ, ट्वेंटी परसेंट कैलकुलेट हो जाएगा और आपका ग्रास प्रॉफिट आ जाएगा। ठीक है, ये आपका ट्वेंटी परसेंट हो गया। अब हम इधर का टोटल लगाएंगे, ये हो रहा है आपका एट बाईस फिफ्टी टू थाउजेंड। ठीक है, इधर का टोटल लगा लीजिए फोर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड, इधर का टोटल लगा लीजिए आप एक लाख बाईस हजार। ठीक है, इसको जो हम इस साइड ले आएंगे credit side, fifty two thousand eight hundred, forty thousand eight hundred and one lakh twenty two thousand four hundred. ठीक है, ये आपका आ जाएगा। अब डिफरेंस अमाउंट आप माइनस कर दीजिए, है ना, तो एट जो है डिफरेंस अमाउंट कितना होगा आपका एट जीरो वन, ये आपका स्टॉक हो गया। ठीक है, क्या फिर इधर भी यहाँ पर भी एट फोर और इसका भी माइनस कर लीजिए फोर जीरो एंड टू। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका दस हज़ार, ten thousand eight hundred and four thousand eight hundred and twenty thousand four hundred, ये आपका क्लोजिंग स्टॉक हो गया। अब ग्रॉस प्रॉफिट को हम क्रेडिट साइड शो करेंगे, इस साइड ले आएंगे बाय ग्रॉस प्रॉफिट।
ठीक है, sixteen thousand eight hundred, ten thousand eight hundred and twenty thousand four hundred. Clear. अब जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को हमें उनके नेचर के हिसाब से डिस्ट्रीब्यू, उनका वितरण करना होता है, अलग-अलग, अ, डिस्ट्रीब्यूशन करना होता है। यदि कोई इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस स्पष्टली डिपार्टमेंट वाइज दिया हुआ है तो जितना अमाउंट दिया है उतना लिख दीजिए। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में सैलरी के अमाउंट जो दिया हुआ है अपने को डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ, तो हम उसी को लिख देंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लें हम सैलरी टू सैलरी, सैलरी का अमाउंट दिया हुआ है आपको five thousand four hundred ninety, five thousand four hundred ninety. इसका सेकंड का दिया हुआ है eight thousand five hundred twenty और सी का दिया हुआ है आपको twelve thousand two hundred twenty, two hundred twenty, ठीक है, ये दिया हुआ है हमें अमाउंट, लिख दिया। अब ये इंफॉर्मेशन आपको दी हुई थी तो यथावत अब आपने लिख लिया है, केवल आपको एक कैलकुलेशन करना पड़ा इसमें। क्या करना पड़ा कि ग्रॉस प्रॉफिट का परसेंटेज दिया था, वो किस पर डिपेंड था, सेल्स पर था, तो हमने सेल्स का अमाउंट जो दिया हुआ है उसका परसेंटेज कैलकुलेट करके ग्रॉस प्रॉफिट लिख लिया, इधर का टोटल लगाया, क्रेडिट साइड लेकर के गए और जो डिफरेंस अमाउंट आपका क्लोजिंग स्टॉक कैलकुलेट कर लिया। जैसे क्वेश्चन में कहा था उसने कि अंतिम स्टॉक का किसी अपरिहार्य कारणों से कैलकुलेशन नहीं किया जा सका है, किंतु ग्रास प्रॉफिट का परसेंटेज जो है जितना हुआ है उसका परसेंटेज ये है, तो दे दिया था तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया। अब सैलरी का अमाउंट दिया हुआ है सेपरेट डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ, तो हमने लिख लिया। अब हम और कुछ इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। संपूर्ण व्यवसाय के लिए अप्रत्यक्ष व्यय इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस तीनों डिपार्टमेंट का कितना है, ten thousand eight hundred. Total indirect expenses, total indirect expenses जो हैं आपके वो कितने दिए हैं, टेन थाउजेंड एट हंड्रेड तीनों डिपार्टमेंट का, ठीक है, जिसका वन सिक्स भाग तीनों विभागों में तीन एक के अनुपात में बांटना है। इसका वन सिक्स, इसका हम वन सिक्स कैलकुलेट कर लेंगे तो कितना होगा, अट्ठारह सौ। तो ये कितना आया आपका, एटीन हंड्रेड आया। एटीन हंड्रेड को किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करना है, three is to one is to one, three one one divided by five, ठीक है। अब जो है ए डिपार्टमेंट, बी डिपार्टमेंट और सी डिपार्टमेंट, तो ए का कितना हो गया इसका इतना हो गया। और इसका कितना हुआ थ्री सिक्सटी, और इसका भी कितना हुआ थ्री सिक्सटी, ठीक है। अभी और बाट डिस्ट्रीब्यूट होना शेष बाकी है। अब टेन थाउजेंड एट हंड्रेड में से है हमने क्या किया कि एटीन, कितना एटीन हंड्रेड हम माइनस कर देंगे तो बचा कितना आपका नाइन थाउजेंड, ठीक है। अब ये नौ नाइन थाउजेंड को बांटने के लिए क्या कह रहा है ये भी देख लेते हैं। शेष अप्रत्यक्ष व्यय विभागीय बिक्री के अनुपात में बांटना है। आपकी सेलिंग जो एक्सपे-, जो सेल्स दिया हुआ है इस इस रेशो में आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो हम देखते हैं सेल्स हमारा कितना है फोर्टी टू, जैसे हम इसका रेशो बनाएंगे तीन जीरो सेम सेम है तो इसको कट कर दीजिए, तो बचा क्या फोर्टी टू और आपका थर्टी सिक्स और वन जीरो टू, तीनों को प्लस कर लीजिए, ठीक है। और कितना हुआ ये आपका छः तीन नौ, छः चार दस, छः तीन चार तीन सात और एक आठ और एक सौ अस्सी हुआ, ठीक है। तो अठारह पंजे नब्बे, तो ये पचास के हिसाब से कट गया ये आपका, ठीक है। तो अब अपन जो है इनका गुणा कर देंगे तो कितना कितना आएगा यहाँ पर लिख लेते हैं थोड़ा सा स्पष्ट, A B and C. A का दिया हुआ है वन थाउ एटी, हमने कैलकुलेट कर लिया था पहले, और थ्री सिक्सटी। अब इसमें प्लस और करना है ये तो कैलकुलेशन करके लिख लेंगे। एक जीरो दिया ही हुआ है आपको, पाँच दूनी दस और पाँच चौको बीस, बीस और एक इक्कीस, ठीक है। फिर एक जीरो लगा दीजिए, पाँच से इंटू कर दीजिए, पाँच छः का तीस और पाँच तिरी पंद्रह और तीन अट्ठारह, ठीक है। ऐसे इसका कर लीजिए, एक जीरो लगा दीजिए, है ना, और पाँच दूनी दस और पाँच एकम पाँच, टोटल लगा लीजिए जीरो एट वन और थ्री, ये कितना हो जाएगा जीरो सिक्स इलेवन टू, और ये कितना हो जाएगा सिक्स फोर एंड फाइव। तो इस तरीके से थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड एटी और आपका ट्वेंटी वन जो है आपका ट्वेंटी वन सिक्स जीरो और फाइव फोर सिक्स जीरो आपका ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हो गया। तो हम यहाँ लिख लेंगे टू इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कितने कितने हैं, इकतीस अस्सी इक्कीस साठ, ठीक है, एंड फाइव फोर सिक्स जीरो, ठीक है, क्लियर। इस तरीके से ये खर्चे बांट दिए। अब अपने को केवल प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाने को कहा था तो ये कंप्लीट हो गया, बाकी कोई इन्फॉर्मेशन दी नहीं है। अब आप देख लीजिए किधर का टोटल कम ज़्यादा हो रहा है। यदि क्रेडिट का टोटल एक्सेस हो रहा है तो आप पहले क्रेडिट का टोटल लगाइए, ठीक है, और डेबिट साइड लेकर के आइए। तो जो डिफरेंस अमाउंट होगा वो क्या कहलाएगा आपका, नेट प्रॉफिट। तो इसका पहले कैलकुलेट कर लेते हैं हम, सोलह हज़ार आठ सौ इधर ले आइए आप, ठीक है, और टू लिखेंगे टू नेट प्रॉफिट, कैलकुलेट करेंगे आठ हज़ार दो सौ तीस। अब इसका देखें तो इधर आठ दो दस और छः दो आठ पाँच और एक छः, इधर के ज़्यादा हो रहा है तो इधर का टोटल हम पहले लगाएंगे, इधर लेकर के आएंगे डेबिट साइड, ठीक है, और डिफरेंस अमाउंट लिखेंगे जीरो, छः दो आठ और दो दस शून्य हासिल का एक, पाँच और दो सात और एक आठ, ठीक है, छः एक सात और आठ और आठ दो दस शून्य हासिल का एक, ऑलरेडी एक सौ बीस आएगा, ठीक है। इसको चाहें तो हम इसको हटा दे सकते हैं यहाँ से जीरो को, ठीक। अब इसका किधर का टोटल ज़्यादा हो रहा है, पाँच बारह पाँच सत्रह, इधर के ज़्यादा हो रहा है तो इधर के टोटल लगाएंगे हम, ठीक है, बीस हज़ार चार सौ इधर लेकर के आएंगे बीस हज़ार चार सौ और डिफरेंस माइनस करेंगे जीरो, छः दो आठ और दो दस शून्य हासिल का एक, चार तीन सात, सात चौदह साल का एक, पाँच तीन आठ और एक, पाँच तीन आठ और दो दस के शून्य हासिल का एक और एक दो, तो सत्ताईस बीस जो है इसका नेट प्रॉफिट आया, इसका एक सौ बीस आया और इसका आठ हज़ार दो सौ तीस, इसमें कहीं डिफरेंस गड़बड़ी है, आठ और एक, आठ दूनी सोलह, सत्रह, दो चार दो छः, छः और एक सात, सात और एक आठ, यहाँ पर जो है ये आठ होगा, ठीक है, यहाँ पर वन आएगा, कितना आएगा आपका वन, ठीक। तो ये जो है आपका trading profit and loss account complete हुआ। फिर से आप समझ लीजिए इसमें कुछ नहीं करना है, आपको कहा जाएगा department trading profit and loss account prepare कीजिए, तो ये हमारी हेडिंग हो गई। वो कहेगा इस माह के लिए बनाइए तो वो माह लिख दीजिए, उसमें कहेगा कि इतने डिपार्टमेंट है तो उतने राशि के कॉलम बना लीजिए, दो है तो दो, तीन है तो तीन। अब आपने फाइनल अकाउंट पहले भी बनाए हैं, सबसे पहले हम ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं, फिर परचेस लिखते हैं, फिर डायरेक्ट एक्सपेंसेस लिखते हैं। चूंकि इस प्रश्न में डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं है तो हम नहीं लिखेंगे, ठीक है। इधर सेल्स लिखते हैं, नेट सेल्स, इधर क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं। अब उसने इन्फॉर्मेशन दी हुई है कि ओपनिंग स्टॉक इतना है, सेम टू सेम आप कॉपी कर दीजिए, परचेस की कॉपी कर दीजिए। ग्रॉस प्रॉफिट में कह रहा है वो फोर्टी परसेंट इतना है, थर्टी परसेंट इसका है, ट्वेंटी परसेंट इसका है, किसका, सेल्स का। तो यहाँ का फोर्टी परसेंट यहाँ लिख लीजिए, थर्टी परसेंट बी का लिख लीजिए, ट्वेंटी परसेंट सी का लिख लीजिए। इधर का टोटल लगाइए, क्रेडिट साइड लेकर के आइए, डिफरेंस अमाउंट क्या कहलाएगा आपका, क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा। अब ग्रॉस प्रॉफिट को आप क्रेडिट साइड शो कर दीजिए, अब कोई इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ऑलरेडी यदि डिस्ट्रीब्यूशन, अ, डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ दिया है तो उसको एज इट इज़ लिख दीजिए। तो हमने सैलरी को एज इट इज़ लिख दिया। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के बारे में उसने इंफॉर्मेशन दी थी कि कुल खर्चे जो है 10,800 है, उसका एक वन सिक्स जो है three is to one is to one ratio में डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो हमने one but one by six calculate किया, वो आया 1800, उसको हमने तीन एक एक के अनुपात में, अ, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो वो कितना आया 1080, 360, 360। अब जो रिमेनिंग बचा है तो 10,800 में से 1,800 जो बढ़ चुका है उसको माइनस कर देंगे तो बचा कितना 9,000। इसको किस रेशो में बांटना है, सेल्स रेशो में बांटना है। तो ये सेल्स, सेल्स दिया हुआ है, इसका रेशो हमने कैलकुलेट किया तो 180 इन तीनों का योग आया, 180 से हम डिवाइडेड कर देंगे और कैलकुलेट करेंगे तो ये अमाउंट आएगा 2100, 1800 और 5100। हम जो पहले बांट चुके हैं उस अमाउंट में प्लस कर लेंगे। इस प्रकार से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस इतने आएंगे जो लिख लेंगे। आप क्रेडिट के टोटल में से डेबिट माइनस करेंगे तो आपका नेट प्रॉफिट आ जाएगा, तो डिपार्टमेंटल नेट प्रॉफिट आ जाएगा। एक कॉलम आप टोटल का भी बना सकते हैं यदि आपके पास जगह है तो। हमारे पास यहाँ जगह नहीं थी इसलिए हमने नहीं बनाया। तो टोटल, अ, नेट प्रॉफिट भी आ जाएगा आपके पूरे व्यवसाय का। तो मैं समझता हूँ कि आपको ये आज डिपार्टमेंटल अकाउंट समझ में आ गया होगा। और, अ, आगे भी जितने भी आपके कोई क्वेश्चन दिए हुए हैं बुक में, एग्जांपल्स दिए हों, क्वेश्चन दिए हों, आप उनको सॉल्व कीजिए, कोशिश कीजिए। हमारे जितने भी अकाउंट के मैथ्स हैं उसमें केवल हमको 90% कॉपी करना होता है। यदि आपको ठीक ढंग से फॉर्मेट मालूम है, थोड़ी सी जानकारी है, तो केवल उनको यथावत लिखना है, थोड़ा बहुत हमको कैलकुलेशन करना होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता है। तो आज के लिए इतना ही, अ, कॉफ़ी है। अब नेक्स्ट चैप्टर में हम जब, अ, इस, अ, लेक्चर होगा तो उसमें और दूसरा एक क्वेश्चन लेंगे डिपार्टमेंटल अकाउंट का, ताकि आपको और क्लियर हो जाए। Okay, thank you.